फ्यूचर प्लानिंग्स क्या हैं 2024 को देखते हुए?
जो फौजें शांति काल में अपना पसीना बहा लेती हैं, उन्हें युद्ध काल में खून बहाने की आवश्यकता नहीं होती है। तो लोकसभा के चुनाव में पार्टी का संगठन संगठन सेवा ही संगठन है, इस आधार पर लगातार काम करते रहते हैं। हमारा मंडल अध्यक्ष उत्तर प्रदेश के किसी भी थाना अध्यक्ष से ज़्यादा घंटे काम करता है। दूसरा, बूथ से लेके राष्ट्रीय अध्यक्ष का गठन है, सात मोर्चे हैं, सौ से ऊपर प्रकोष्ठ हैं। हर पन्ने का कोई ना कोई जो मतदाता सूची है उसका कोई ना कोई इंचार्ज है। तो 2023 इसमें 24 में केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजनाएं, मोदी जी की खास तौर से गरीब कल्याणकारी योजनाएं, राज्य सरकार की योजनाएं और खास तौर से उत्तर प्रदेश सरकार की कानून व्यवस्था, बाबा का bulldozer, और बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष जो परिश्रम की पराकाष्ठा कर रहे हैं, उससे जो पसीना निकल रहा है उससे निश्चित तौर से कमल खिलेगा। और हम दिल्ली का रास्ता यूपी से होके जाता है, बड़ा सूबा है, अस्सी सांसद होते हैं, चौदह में बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा। और उन्नीस का चुनाव मैं थोड़े बड़े हृदय से बोलूँगा कि बड़ा खतरा था, क्योंकि दो पार्टियां, समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गठबंधन था, और इसको मैं स्वीकार कर लेता हूं कि दोनों नेताओं में अपना वोट बैंक वोट बैंक को ट्रांसफर करने की क्षमता थी। तो लगभग तीन जातियां इकट्ठी हो गई थीं। इसके बावजूद हमारे सड़सठ एमपी आए हैं और समाजवादी पार्टी के इस बीएसपी के गठबंधन के बावजूद उनकी जो बहुत बेहतरीन सीटें हैं, क्योंकि वो छांटते हैं, हम लोगों को तो लड़ाया जाता है, वो उत्तर प्रदेश का नक्शा देख करके घर के लोग चूज एंड पिक करते हैं। इसके बावजूद उस गठबंधन के बाद श्रीमती डिंपल यादव कन्नौज से चुनाव हारती हैं, उनके भाई धर्मेंद्र यादव बदायूं से चुनाव हारते हैं और उनके भाई अक्षय यादव फिरोजाबाद से चुनाव हारते हैं। तो उसको जब हम लोग जीत करके आए हैं, और बीएसपी का आ, मैं बहुत स्पष्ट बात करने के लिए जाना जाता हूं राजनीति में, मायावती जी एक लाख से एक लाख से डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख वोट ट्रांसफर करने की क्षमता रखते हैं।
2022 बाई इलेक्शन का भी जिक्र करेंगे आप,
इसके बावजूद जो है इनके घर के ही तीन सदस्य हारे हैं। इसके बाद उपचुनाव में आजमगढ़ हमने ले लिया, रामपुर ले लिया और मैनपुरी चली गई। मैनपुरी गई नहीं है, मैनपुरी को उन्होंने रिमेन रखा है। जी। मैं बता दूं जिन लोगों को थोड़ा, मैं बहुत आंकड़ेबाज पॉलिटिशियन नहीं हूं, आप लोगों ने मैनपुरी का बहुत महिमा मंडन किया अभी और उसको 24 का आधार मान रहे हैं, उसको सेमीफाइनल मान रहे हैं। ये बताइएगा कि मैनपुरी सीट भारतीय जनता पार्टी कब जीती है जनसंघ के जमाने से लेके आज तक? मुझे जहां तक या
लेकिन हमने ये भी बताया कि रामपुर जीता है आपने।
रामपुर जीतना ये एक Breaking News है, मैनपुरी उनका जीतना केवल न्यूज है।
मैनपुरी डिंपल यादव ने बड़े अंतर से जीता, वो न्यूज नहीं है।
ये न्यूज है। और हमारे देश में बहुत कई चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं, मज़ेदार होती हैं कि 2019 के लोकसभा के चुनाव में सपा और बसपा का गठबंधन था। ऊपर से मुलायम सिंह यादव जी जैसा कद्दावर नेता था मैनपुरी में, इसके बावजूद और बीएसपी एक लाख से डेढ़ लाख वोट ट्रांसफर करने की क्षमता रखती है। मैं इसको जरा कंजूसी से कॉपी जांच रहा हूं कि उन्होंने केवल एक लाख ट्रांसफर किया। इसके बाद नेताजी केवल चौरानवे हजार से जीते और मैं उनका शिष्य हूँ, ढाई लाख से जीता बगल वाली सीट पे, जिससे तो नहीं नहीं इसमें ताली बजाने वाली बात नहीं है। इसमें यह कहना है कि जब बीएसपी का गठबंधन था, मुलायम सिंह जी जैसे कद्दावर नेता थे तो चौरानवे हजार का, अब बीएसपी नहीं थी और डिम्पल थी तो दो लाख बयासी हजार। लोहिया जी ने कहा था कि लोग समझेंगे मुझे मेरे मरने के बाद, तो ये एक सहानुभूति का चुनाव था। जब वो जीवित थे तो उनको हराने का पूरा मैनपुरी की महान जनता ने पूरा प्रयास किया। केवल 94,000 की, जहां कोई चार लाख से जीत रहा है, कोई पांच लाख से जीत रहा है, कोई तीन लाख से, हम बहुत प्रसिद्ध लोग नहीं हैं, वो लोग जीते। तो ये अब मैं, मैं मैनपुरी का इतिहास बताऊं कि दो उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की लहर में श्री रघुनाथ सिंह वर्मा जीते। 1980 में, और आपने कोई मुझे क्वेश्चन नहीं बताए हैं ना, मैं कुछ गूगल करके आता हूँ। 80 में पुनः रघुनाथ सिंह वर्मा, उन्नीस सौ चौरासी में श्री बलराम सिंह यादव कांग्रेस से इंदिरा गांधी की मृत्यु की सहानुभूति की लहर में जीते। उन्नीस सौ नवासी में नॉन पॉलिटिकल नेताजी के गुरु जी थे, वो पढ़ाते थे श्री उदय प्रताप सिंह जी, मुख्य रूप से वो कवि हैं बहुत बड़े, वो नवासी जीते। इक्यानवे की राम लहर में जो चार सीटें तत्कालीन सपा, सचपा को मिली, उसमें मैनपुरी भी मिली, राम लहर में बीजेपी। अब आता है इक्यानवे के बाद छियानवे, छियानवे में नेताजी खुद लड़े पहली बार पार्लियामेंट और जीते और रक्षा मंत्री बने। उसके बाद अट्ठानवे में बलराम सिंह यादव और मुलायम सिंह यादव दो बड़े नेता उस इलाके के थे। बलराम सिंह यादव समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर गए और समाजवादी पार्टी से अट्ठानवे में जीते। फिर वो निन्यानवे में जीते, उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई और नेताजी दो जगह लड़ते हैं हमेशा, फिर एक इस्तीफा देते हैं तो घर का कोई आता है तो धर्मेंद्र यादव जीते। इसके बाद 2009 में धर्मेंद्र यादव और 14 में मुलायम सिंह यादव, बीच में तेज प्रताप जी एक बाई इलेक्शन में, और 19 ये दोनों लहर में समाजवादी पार्टी वहां जीती। तो जब जीवित थे, गठबंधन था तो चौरानवे हजार और अब दो लाख बयासी हजार, पंद्रह महीने का चुनाव था, तो ये श्रद्धा के तौर पर वोट दिया गया।
जी। बघेल जी बहुत ही सॉफ्ट स्पोकन नेता हैं, मंत्री हैं, मगर जैसे आपने पहचान लिया इनके उत्तर से कि वो नफ्स जानते हैं राजनीति की उत्तर प्रदेश के, और यही सिपाही चुने जाते हैं लगातार यादव परिवार के खिलाफ आप उतारे जाते हैं मैदान में, लगातार आपने चुनाव में उनका सामना किया है, चाहे वो अक्षय यादव हो, चाहे वो धर्मेंद्र यादव हो, चाहे वो डिंपल यादव हो, चाहे वो अखिलेश यादव हो, तो आप ही क्यों चुने जाते हैं?
मैं ईश्वर का और अपनी पार्टी के हाईकमान का धन्यवाद देना चाहूँगा कि यूपी एक बड़ा सूबा है और उसकी एक बड़ी पार्टी है। तो बीएसपी ने मुझे चुना 2009 में श्री अखिलेश यादव के सामने फिरोजाबाद लड़ने के लिए, और कल्याण सिंह जी और मुलायम सिंह जी का गठबंधन 2009 में हुआ। और ये बात मैं यहाँ बड़े दिल से स्वीकार करूँगा कि कल्याण सिंह जी में भी अपना वोट ट्रांसफर करने की क्षमता थी और फिरोजाबाद में दो उनकी जात के एमएलए, का मतलब उनका समाज वहाँ रहता है। चूंकि उनके परिवार में कई लोग चुनाव कई बार हार गए थे, तो उन्होंने ये कभी नहीं, गठबंधन होते हैं लेकिन कभी ये नहीं सोचा था कि मंदिर मस्जिद एक हो जाएंगे, कभी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव एक हो जाएगा, कार सेवकों पे गोली चलाने वाले और, वाले और उस गोली खाने वाले एक हो जाएंगे। तो वो गठबंधन हुआ। मैं केवल चौंसठ हजार से अखिलेश यादव जी से चुनाव हारा और बाबूजी की क्षमता वहां डेढ़ लाख वोट ट्रांसफर करने की थी। फिर एक बाई इलेक्शन हुआ उनके जीतने पे, तो डिंपल यादव आई, तो मुझसे दोबारा कहा गया कि दो महीने बाद आप लड़िए। मेरे में डिंपल जी में दस हजार का केवल फर्क रहा। फिर 2014 में जब मोदी जी की बहुत हवा थी, हम लोग सरकार बनाए और मैं राज्यसभा में था, तो ऐसा भारत की राजनीति में कोई उदाहरण नहीं है, इसको दल बदल करना नहीं कहिएगा। मैं अपनी तीन साल की राज्यसभा छोड़ करके और लोकसभा का चुनाव लड़ा, जबकि राज्यसभा भंग नहीं होती है और लोकसभा का पता नहीं रहता है। कभी अट, बहुत बड़ा बहुमत आया, मोरारजी भाई और चरण सिंह जी मिला के सत्ताईस महीने, देवगौड़ा गुजराल मिला के साहब मिला के सोलह महीने, चंद्रशेखर वीपी सिंह साहब मिला करके सोलह महीने, अटल जी एक बार तेरह महीने। तो ये नहीं पता था कि तब बहुमत आएगा और सत्तर जैसा बहुमत तो नहीं आया, वो भी नहीं चला था। लेकिन मैंने राज्यसभा छोड़ी क्योंकि तब तक ये चार कार्यकाल मैंने किए थे, सड़क, स्कूल, बिजली, पानी, नाली, खरंजा, फाइनल रिपोर्ट, चार्जशीट, बंदूक का लाइसेंस, विधवा, विकलांग, वृद्धावस्था पेंशन, जात आय प्रमाण पत्र, और यही करता रहा। शादी ब्याह, तेरहवीं भागवत कथा, रसिया दंगल कव्वाली, कुआ पूजन और एकादशी के व्रत का उद्यापन, बस इतनी ही राजनीति जानता था। फिर मैं जब भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ा तो राष्ट्र की मुख्य धारा में आया और लगा कि राष्ट्र निर्माण में जब योगदान दे रहे हैं तो मैं भी एक आहुति देता हूँ। और एक ये बड़ा डिसीजन था कि राज्यसभा छोड़ के वहां लड़ा और वहां जो पांच लोग सपा के सामने और राहुल जी और सोनिया जी के सामने दो लोग हारे, हम सात लोग हारे। हारे जरूर, लेकिन कातिल बहुत जलील हुआ मेरा सर काट कर, हमने दिलों को जीत लिया जंग हार कर।
और फिर आप करहल भी गए, करहल में हमने देखा नेताजी भी उतर आए थे उस वक्त कैंपेनिंग में। जैसे आपने कहा था नेताजी को भी इस उम्र में भी और इस स्थिति में भी अखिलेश मैदान में लेके आए थे रैली के लिए।
अच्छा, उदय ने कहा कि आप उत्तर प्रदेश की जो नब्ज है उसे बेहतर तरीके से जानते हैं, लेकिन आप समाजवादी पार्टी की नब्ज भी बेहतर तरीके से जानते हो और इसीलिए बीजेपी आपको बार-बार मास्टर स्ट्रोक की तरह सामने रखती है।
करहल पे आते हैं। तीन, तीन, तीन बार वहां एमपी रहा। करहल का यह है, मुझे लगता है ये आत्म प्रशंसा के लिए मैं यहाँ नहीं आया हूं, लेकिन मैं वाहिद अकेला वो कार्यकर्ता हूं जिसको भारतीय जनता पार्टी दस साल में पांच चुनाव लड़ा रही है। मैं चौदह पार्लियामेंट लड़ा, फिर एक टूंडला विधानसभा जो 16 बार हार गई थी बीजेपी, रामलहर में भी वहां भेजा गया, छप्पन हजार से जीत गया, मंत्री बना दिया। और चार बार एमपी रह के मैं एमएलए बना, मंत्री बना, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था उत्तर प्रदेश में। तो सपा बसपा गठबंधन हुआ। आप जानते हैं आगरा दलितों की राजधानी है, मुस्लिम राजधानी है, उसकी देहात यादवों की राजधानी है, उनका गठबंधन हो गया। तो मैं फिर आगरा लाया गया, जीत गया और माननीय प्रधानमंत्री जी ने एमओएस लॉ एंड जस्टिस बनाया। इसके बाद अभी जब 22 का चुनाव हुआ तो मुझे फिर करहल भेजा गया और 24 में अगर पार्टी लड़ाती है तो 10 साल में पांच मैं जिस, जिसमें दो विधानसभाएं और तीन लोकसभा लड़ूंगा।
इसीलिए तो आप बीजेपी के लिए मास्टर स्ट्रोक हैं।
सभी चुनाव जीतने के लिए नहीं होते हैं, एक रणनीति भी होती है। करहल के चुनाव का ये इफेक्ट पड़ा है, मैं आज ऑनेस्टली कह रहा हूँ, मैं, मुझे नहीं याद रहता है, मैं तो जाता हूँ लड़, लड़ लेता हूँ। मुझे आपकी ही बिरादरी के एक बहुत ही मशहूर पत्रकार ने कहा कि आप करहल इफेक्ट जानते हैं? मैंने कहा नहीं। बोले आपके चुनाव लड़ने से यादव वर्सेस बघेल इलेक्शन उत्तर प्रदेश में हो गया और 403 सीट पर समाज रहता है। या मैं एक कमजोर प्रत्याशी होता तो ये बीजेपी को उल्टा पड़ता कि खराब सीट पर भेज दिया गया है। मेरी पर्सनैलिटी पे करहल सूट कर रही थी, इसको हमारे समाज कह लो या समर्थक प्रशंसकों ने ऑब्लाइज महसूस किया कि जब समाजवादी पार्टी ने अपने सबसे बड़े योद्धा अखिलेश यादव को लड़ाया है तो भारतीय जनता पार्टी जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है उसने मुझे चुना, तो इसमें ऑब्लाइज महसूस किया, तो ये यादव वर्सेस बघेल चुनाव हो गया।
जी। जी। चलिए हमने
दूसरा, अखिलेश जी ने कहा था करहल इतनी जल्दी नहीं भूलना चाहिए और मैनपुरी याद नहीं रखनी चाहिए इतने देर तक।
जी।
फिर ये हो गया कि अखिलेश जी ने कहा था कि मैं एक भी बार नहीं आऊंगा, आप ही लोगों ने इंटरव्यू लिया, तो मैंने कहा था कि अगर हफ्ते भर में ना बुला लिया तो मेरा नाम बदल देना, <laughs> तो उनको तीन बार आना पड़ा। फिर उन्होंने कहा था मेरे घर का कोई वोट नहीं मांगेगा, तो मैंने कहा था अगर सभी वोट मांगेंगे तो खूंटे से बांध करके सैफई परिवार को सत्रह दिन तक मैंने करहल में रखा कार्यकर्ताओं के दम पर।
जी।
और अगर ये घर में छह लोग हैं एमपी, अगर ये एक दिन में केवल पांच सभाएं करके आते तो सत्रह दिन में एक आदमी, मेरी जरा गणित खराब है, पचपन के आसपास, तो छह लोग मिला के तीन सौ पचास सभाएं करते एक सौ पैंसठ सीटों पर। तो अगर ये तीन बार चले जाते तो हजार, दो हजार, चार सौ, पांच सौ से हारने वाले सभी जीत जाते। एक दिन गोली चल, चला दी, उसके बाद तो हमारे प्रशंसक समर्थक कह लो या जात कह लो, उसमें पर समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी नहीं आ पाया।
जी। जी। जी।
फिर मुलायम सिंह यादव जी करहल आए, चार सौ तीन सीटें हैं, उनका आना आम बात होती तो जरा ये बताइए कि और वो कहाँ कहाँ गए। वो अपनी ही लोकसभा में बगल में भोगांव, किसनी, मैनपुरी और जसवंत नगर नहीं गए, वो केवल करहल आए। तो मेरे पे तो ब्रह्मास्त्र चल गया। लेकिन पार्टी को ये लाभ हुआ कि जब गाजीपुर में कोई प्रचार कर रहा था, देवरिया, बलिया, बस्ती, आजमगढ़ में, तो कह रहे थे भाई ये सीट कहाँ सपा जीत जाएगी। जब अखिलेश यादव वहां घिर गए और नहीं घिरे हैं तो अपने वृद्ध एवं बीमार पिता को क्यों लाए? क्योंकि इतना बड़ा नेता लीड बढ़ाने के लिए नहीं आता है, हार से बचने के लिए आता है। तो ये सारी चीजों का भारतीय जनता पार्टी को बड़ा लाभ मिला, पूरी तरह सफल रहे, पूरी तरह सफल रहे।
तो घेरने का काम आपने घेरने का काम आपने सफल तरीके से किया। आगे के बारे में बात कर लेते हैं कि अब आने वाले चुनाव जो हैं, स्थानीय निकाय निकाय चुनाव होने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में। तारीखों का ऐलान तो हुआ नहीं है, कोर्ट पे निर्भर है, मगर हम देखेंगे निकाय चुनाव आएंगे, उनमें रणनी, उसमें रणनीति क्या बनेगी, क्योंकि जमीनी स्तर पे हम जान पाएंगे कि उत्तर प्रदेश का जो मतदाता है वो क्या सोच रहा है। और अब एक नया गठबंधन जो है वो बन चुका है। हम देख रहे हैं, आपने बसपा और सपा के बारे में जिक्र किया, अब हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के जो लड़के हैं वो साथ आ गए हैं। जयंत चौधरी आरएलडी जो है वो एसपी के संग है, चंद्रशेखर आजाद को भी वो ले आए हैं। अभी खतौली में हमने देखा, खतौली का भी उपचुनाव में उनको वहां जीत मिली, और अब अंकल भी आ गए हैं साथ भतीजे के संग, तो शिवपाल यादव भी अब जुड़ गए हैं।
शिवपाल यादव।
तो इसका क्या असर पड़ेगा उत्तर प्रदेश की राजनीति पर?
पांच सात सवाल एक साथ किए हैं आपने। जब भारतीय जनता पार्टी अपने बुरे दौर से गुजरती थी तब भी नगर पालिका परिषद, नगर पंचायत और नगर निगम में अच्छा प्रदर्शन रहता था। तब आप ही लोग कहते थे कि ये शहर की पार्टी है, तो वो तो रहते हैं। अभी सोलह नगर निगम में पिछले चुनाव में चौदह भारतीय जनता पार्टी जीती है और केवल हम मेरठ और अलीगढ़ केवल हारे हैं और सत्रहवीं जो है।